नमस्कार साथियों श्वगत है आप सभी का आज के नई विडियो में ये वीडियो आप सभी सक्षा मिनसाथियों के लिए काफी जादा महत्तögरें उन काफी जादा helpful होने वाली है इस वीडियो में आप सभी के बीच में हालही के दिने कुछ प्रापर तरीके से कुछ खबने साजक निकलकर आई है उन्हीं प्रति करियों के उपर बात करेंगे सबीसाथी विडियो को पूरा देखें चैनल को अभी तक आप वाज़े प्रदेश के 49 ऐसे में आप बुस्व करने जा रहे हो पहली बार इन दस वर्सों में जो दस वर्स हो गई भाज़पा की सत्ता में पहली बार चुनाव कारी समिती की वैठक छह महीने पहले हो रही है दिसंबर में चुनाव होना है वर्ना भाज़पा तो करती नहीं है वाज़पा तो चुनाव समिती की वैठक उसी रात बोलाती है जब सुबह परचे फाइल होने की अंतिम तिथी होती है और यह सब कब है जब आप सब लोग अपनी आवाज उठाना शुरू क लगी है इसका मतलब है कहीं कहीं भाय उत्पन ने जिस तरीके से कलेवी पी न्यूज कह रहा था कि 65 प्रसत लोग वोटर कह रहे हैं इंडिया को वोट करेंगे आज फिर न्यूज 24 ने अभी एक सर्वे किया है मैं थोड़ा सा आपका समय लेता हूं और फिर मैं उसे आपको बताता हूं किया सर्वे का रिजिल्ट आया है इस तर्वे किया है कि सरकार को लेकर एक सवाल किया है लोगों से आम जनवानत से और अब उसमें आपने बताया भी है कि मैं कौण गारूंसे जड़ा देख बताएं तो यह उसका पढ़िणाम कि मेरे पास आनी रहे में उसका जो उन्होंने शर्वे कराया है अगर यह जो सर्वे आ रहे हैं शर्वे देखकर भाजवद्वाकि पेसानी पर जो बल आ रहा है वो सभी चैनल कुछ भी परोस हो ब्यार में 2015 में चुनाओ हो रहा था सब परोस रहे थे कि भाजपा की पूर बहुमत की सरकार बनेगी भाजपा मैं 40 सीटों पर सिमट चुकी थी कि मेरी बात लोगों से उती थी मैं लोगों से कहता था कि सभार के मामला Digital का को इसलिए है कि समाजभादी पालिटी 35 प्रस्तफ वोड़ड पाईगी कि आप देख रहे हैं करनटकी आज एक वड़ी ख़बर आ रहे थी आधरी तिरपाठी जी को मैं संग्यान दूदू कि वहां से सुनने मारा कि आठ वीजेपी के विदाइक इस्तीफा देने जा रहे हैं वो कांग्रेस में सम्मिलित होंगे वैसा ही सबाग के साथ और यह अगर से पूछे कि 36 गड़ में कांग्रेस का क्या रहेगा तो अब बता हुए अभी कि 36 गड़ में कांग्रेस फिलाल एज बना चुकी है बीजेपी वहां को यह ऐसा चेहरा नहीं दे पाई है मद्यप्रदेश में भी एज दिख रही है और राजिस्तान में जिस तरीके साथ वसं पदेश में जो सरकार जनता के लिए काम करेगी उसे जनता विफास मत देगी मैं EVM के बारे में दावा नहीं करता लेकिन हकीकत है चर्टिवगर में किसानों के लिए काम किया जब 15-16 रुपया कि लो धान यूपी में बिक रहा था यहां पे 25 रुपया बिल रहा था तो नि यही कारण है कि यहां पे सरकार जो है पुरा बंती दिख रही है अलाकि चुनाओं के बारे में दावा नहीं किया जा सकता लेकिन बढ़ा निसी तरूप से कांग्रेश ने ले ली है और मैं यही कहूंगा कि उत्तर प्रदेश में उन लोगों के अंदर शिकमार जी एक तो क होता है तो यह लोग अतिव विश्वास के शिकार है इनको लगता है कि इनका जो फार्बुला है वो मंदिर बस्चिद वाला वो आखरी समय पे उसको भुला लेंगी तो इसी के कारण गरीबों के साथ अन्याय कर रहे हैं